DGMS की फर्स्ट क्लास तथा सेकंड क्लास की परीक्षा बहुत ही नज़दीक है, कुछ ही दिन बचे हुए हैं। इस परीक्षा को मद्देनज़र नज़र देखते हुए मैंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए कुछ डाटा तैयार किया हूँ और ये डाटा बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये डाटा आप सभी को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी उपयोगी है। इस डाटा को आप सभी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। साथियों, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा क्लासिफिकेशन ऑफ कोल सीम। सबसे पहले थिन सीम किसको बोलते हैं? तो जिस सीम का थिकनेस 1.5 मीटर तक हो उसको बोलते हैं थिन सीम। मॉडरेट सीम किसको बोलते हैं? 1.5 से 4.5 मीटर हो उसको बोलते हैं मॉडरेट सीम। थिक सीम 4.5 से 9 मीटर को बोलते हैं thick seam. Very thick seam 9 metre से एबव को बोलते हैं वेरी थिक सीम। ये 1 2 3 4, 4 सीम का थिकनेस है। ये चार टाइप का सीम है, thin, moderate, thick, very thick. इसे आप याद रखें। 1.5, 1.5 to 4.5, 4.5 to 9 metre and above 9 metre. आगे है flat seam, incline seam, steep seam, very steep seam. Up to 5 degree जो सीम हो उसको बोलते हैं flat seam. 5 degree to 18 degree है उसको बोलते हैं इंक्लाइन। 18 डिग्री टू 14 डिग्री है उसको बोलते हैं steep seam. More than 40 degree है उसको बोलते हैं वेरी स्टीप सीम। इसके बाद मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, अंडरग्राउंड माइन में लोकोमोटिव जहाँ यूज होता हो तो उस लोकोमोटिव का ट्रैक का इंक्लिनेशन कितना होना चाहिए, not more than 1 in 15। आगे मैं बताना चाहूँगा जहाँ कन्वेयर बेल्ट यूज होता है तो उस कन्वेयर बेल्ट और साइड का जो ट्रैवलिंग रोडवे है उस दोनों के बीच का कम से कम कितना जो है गैपिंग होना चाहिए, तो हमेशा याद रखें कम से कम एक मीटर होना चाहिए। बेल्ट और रास्ता के बीच का जो दूरी है वो कम से कम एक मीटर होना चाहिए। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा velocity of air current degree one two three तीनों माइन के लिए immediate out by ventilation connection from the face, immediate out by ventilation connection from the face कितना होना चाहिए? तीस मीटर पर मिनट। दूसरा है डिग्री वन और टू के लिए four point five metre from any face thirty metre per minute. तीसरा पॉइंट है seven point five metre out by of the discharge end of an air pipe fifteen metre per minute. चौथा पॉइंट है at the maximum span of longwall face, longwall face में सिक्सटी मीटर पर मिनट। साथियों ये एक दो तीन चार, चार डाटा आप याद रखें। इसी डाटा के साथ आप डिग्री थ्री माइन के लिए जब माइन डिग्री थ्री हो, थर्ड डिग्री माइन के लिए दो तीन चार जो पॉइंट है ये सेम रहेगा। जब ये डिग्री थ्री माइन का कंडीशन होगा उस कंडीशन में ये फिगर थर्टी फोर्टी फाइव हो जाएगा, ये फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ये सिक्सटी सेवेंटी फाइव हो जाएगा। यानी कि लॉन्ग वॉल में डिग्री वन टू के लिए sixty metre per minute, degree three के लिए सेवेंटी फाइव मीटर पर मिनट यह वेलोसिटी होगा। साथियों अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कैपेबिलिटी इंडेक्स। तो कैपेबिलिटी इंडेक्स क्या है सबसे पहले आप जान लीजिए। रूफ का जो कैपेबिलिटी है उसको बोलते हैं कैपेबिलिटी इंडेक्स। उसको निकालने का एक फार्मूला है, एग्जामिनेशन में इस पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो लेजिस्लेशन तथा वर्किंग दोनों के लिए।
Capability index C I equal to S L to the power N T to the power zero point five by five. यहाँ आप देखेंगे सी आई मीन्स हो गया capability index, S equal to compressive strength of strongest bed in kg per centimeter square, L equal to average length of core, T equal to thickness of a strong bed in mm. ये आप फार्मूला याद रखेंगे। क्वेश्चन में compressive strength, average length of core, thickness of strong bed ये दिया हुआ रहेगा। आप केवल इस फार्मूला को याद रखें, न्यूमेरिकल आपका सॉल्व हो जाएगा। अब हम आपको बताएंगे जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब जैसे हम कैपेबिलिटी इंडेक्स निकाले 1000 यदि कैपेबिलिटी इंडेक्स है तो ये रूफ इजीली केवेबल होगा। यानी कि केविंग मेथड से हम काम करते हैं तो वन थाउजेंड निकला यदि सी आई तो वो इजी केवेबल हो जाएगा। यदि वन थाउजेंड से टू थाउजेंड के बीच में है तो मॉडरेट होगा। यदि दो हज़ार पाँच सौ से छः हज़ार के बीच में है तो डिफ़िकल्ट टू केव। छः हज़ार से दस हज़ार के बीच में है very difficult to cave. More than ten thousand है तो एक्सट्रीम डिफ़िकल्ट। इस डाटा को आप याद रखेंगे। इसके आगे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा यील्ड पिलर टेक्निक क्या होता है। यील्ड पिलर टेक्निक एक ऐसा टेक्निक है जिसमें मासिव सैंडस्टोन है और रूफ केविंग बहुत डिफ़िकल्ट है, उस कंडीशन में यील्ड पिलर टेक्निक का यूज होता है। ये आपको इंटरव्यू में भी काम आएगा। इसमें क्या करते हैं, पिलर या स्टूक को हम गोप साइड में छोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है, जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं उस कंडीशन में क्या होता है, पिलर क्रश होता है और क्रश होने के बाद वो स्मूथली जो है केव डाउन हो जाता है।
तो यील्ड पीरियड टेक्निक हम ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहेंगे क्योंकि बहुत सारे पॉइंट को हमको कम समय में डील करना है। आपको बताना चाहेंगे आर्की ड्यू। आर्की ड्यू निकालने के लिए भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में न्यूमेरिकल पूछे जा सकते हैं। RQ dew rock quality definition. Rock quality definition का फॉर्मूला होता है L one plus L two plus L three plus dash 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 L N by L into hundred. अब यहाँ L one, L two, L three क्या है उसको समझें। कोर लेंथ है, core length more than ten centimetre. जितना भी हम ड्रिल किए, ड्रिल करने के दौरान प्रत्येक कोर का लेंथ जो 10 सेंटीमीटर से अधिक होगा उसको हम मेजर करेंगे। और यदि मान लीजिए कि एल वन बारह सेंटीमीटर आया, एल टू पंद्रह सेंटीमीटर आया, एल थ्री पच्चीस सेंटीमीटर आया, इस सारे को हम बारह पंद्रह पच्चीस को ऐड करेंगे और टोटल जो लेंथ हुआ ड्रिल का, मान लीजिए कि यहाँ पचास सेंटीमीटर है, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके उसके बाद कैलकुलेशन जो आएगा वो आर की ड्यू होगा। अब आर की ड्यू रॉक क्वालिटी डिग्निशन है। आर की ड्यू निकाले, यदि जीरो से पच्चीस आया तो क्या होगा, वेरी पुअर।
25 से 50 आएगा पुअर, 50 से 75 आएगा फेयर, 75 से 90 आएगा गुड, 90 से 100 आएगा एक्सीलेंट। ये डाटा आप याद रखेंगे क्योंकि इसमें से एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कोई भी एक दिया रहेगा, या चाहे इधर का हो या इधर का हो। जैसे पुअर रूफ आर्किड्यू है तो पुअर दिया हुआ है तो 25 से 50 उसमें सेलेक्ट करना होगा। उसमें बहुत सारा दिया रहेगा, 25 से 50 रहेगा, 50 से 75 रहेगा या सब रहेगा, 1 2 3 4 पाँचों रहेगा। इसमें से किस टाइप में कौन सा सेटिंग होगा, इसलिए इसको आप सीरियल नंबर से याद रखें। अब मैं आप लोगों को स्टोन डस्ट बैरियर के बारे में बताना चाहूँगा। स्टोन डस्ट बैरियर, सबसे पहले स्टोन डस्ट बैरियर कितने तरह का होता है? प्राइमरी और लाइट बैरियर। अब दूसरा है सेकेंडरी और हेवी बैरियर। दो तरह का बैरियर है। दोनों बैरियर में अब हम इसके बारे में जानेंगे कौन सा बैरियर कहाँ यूज होगा।
आप याद रखें, बोर्ड एंड पिलर में हमेशा हेवी टाइप बैरियर यूज होता है। अब मैं आप लोगों को स्टोन डस्ट बैरियर के लोकेशन के बारे में बताऊंगा। बोर्ड एंड पिलर मेथड में 135 से 365 मीटर फ्रॉम फेस, 135 से 365 मीटर फेस से दूरी पर हम बोर्ड एंड पिलर में स्टोन डस्ट बैरियर लगाएंगे। लॉन्ग वॉल में लाइट बैरियर लगाएंगे 45 से 110 मीटर फेस से स्टोन डस्ट बैरियर का दूरी होगा। यानी कि लॉन्ग वॉल में लाइट टाइप, हेवी टाइप दोनों टाइप के बैरियर यूज करते हैं। हेवी टाइप का बैरियर कहाँ यूज करेंगे? 180 से 320 metre from face. Single heading, जहाँ सिंगल हेडिंग फेस चलता हो या रोड हेडर हो या अदर मेथड से हो, उसमें 135 से 365 metre from face single heading के कंडीशन में। अब स्टोन डस्ट लोडिंग लाइट और हेवी बैरियर दोनों में कितना कितना लोडिंग होगा, ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये बहुत ही जो है दो एक दो तीन चार चार डाटा है, इसको हमेशा याद रखें, इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। लाइट बैरियर, लाइट बैरियर में लोडिंग देखें, दो डाटा है, एक तीस के जी है, एक सौ दस के जी है। तो लाइट बैरियर में तीस के जी पर मीटर पर सेल्फ, स्टोन डस्ट बैरियर का जो सेल्फ होगा वो पर सेल्फ लोडिंग तीस के जी पर मीटर पर सेल्फ होगा। और एक सौ दस के जी पर मीटर स्क्वायर क्रॉस सेक्शन एरिया, जो डस्ट बैरियर है उसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है उसके अनुसार एक सौ दस के जी पर मीटर स्क्वायर होगा। और उसमें आइए अब हेवी टाइप, हेवी टाइप में सिक्सटी के जी, ये लाइट में तीस है, हेवी में सिक्सटी हो जाता है, ठीक इसका डबल, सिक्सटी के जी पर मीटर पर सेल्फ। क्रॉस सेक्शन एरिया में एक सौ दस के बदले में यहाँ तीन सौ नब्बे हो जाएगा। ये चार फिगर हमेशा आप याद रखें।
तो साथियों, अब मैं आपको टेलीमॉनिटरिंग सिस्टम क्या होता है उसके बारे में बताना चाहूँगा। ये इंटरव्यू में काम आएगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इस पर बनेंगे। टेलीमॉनिटरिंग सिस्टम एक कंटिन्यूअस इन्वायरमेंट मॉनिटरिंग सिस्टम है जो अंडरग्राउंड माइन में यूज करते हैं। तो टेलीमॉनिटरिंग सिस्टम में कौन-कौन सा एनालिसिस करता है, उसमें C O, C H four, O two, temperature, oxygen, nitrous oxide, humidity, ये सारे चीज़ ऑटोमेटिक अंडरग्राउंड से सरफेस तक कंप्यूटर से उसका कनेक्शन आता है। वो डाटा अंडरग्राउंड का प्रत्येक पॉइंट का कंप्यूटर में वो डिस्प्ले करता है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा homotropal ventilation system and antitropal ventilation system. Homotropal, homotropal ventilation, homotropal ventilation system वैसा वेंटिलेशन सिस्टम है जिसमें एयर एंड मिनरल दोनों सेम डायरेक्शन में फ्लो होता है, इसको बोलते हैं होमोट्रोपल। एंटीट्रोपल, इसमें आप देखें Air mineral, air flow यदि इस डायरेक्शन में है, मिनरल फ्लो ठीक इसका ऑपोजिट डायरेक्शन में है। ये एंटीट्रोपल है, यानी कि एयर और मिनरल दोनों का फ्लो ठीक ऑपोजिट डायरेक्शन में है। और एक चीज़ <clears throat> मैं आपको बताना चाहूँगा, ignition temperature, ignition temperature bituminous coal 200 degree centigrade, anthracite 398 degree centigrade, fire damp 650 से 750 डिग्री सेंटीग्रेड। इस डाटा को आप याद रखें।
Hands up, pirates, Pirates, pirates.